अस्सलामुअलैकुम। तो चलिए आज हम बनाते हैं बढ़िया से मज़ेदार से ramzan special. आप आड़े दिन में भी बना सकते हैं। इसका नाम है Malai Chicken Cheese Kabab. बहुत ही बढ़िया झटपट घर पर आसानी से बन जाते हैं और बहुत ही डिलीशियस लगते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं आज की रेसिपी। साधारण यानी ऑर्डिनरी इंग्रेडिएंट से एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी डिश बनाते हैं आज की। चलिए ये देखिए मैं तोड़कर दिखा रही हूँ मलाई चिकन कटलेट्स। बहुत ही मज़ेदार चीज़ी बनते हैं। तो इसके लिए मैंने लिए आधा किलो चिकन बोनलेस, छोटे छोटे पीस करा लिए हैं। दो तीन पानी से धो के एक पतीली में डाल दीजिए। इसमें डाल दीजिए दो छोटे चाय के चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट, नमक स्वाद अनुसार, पर मैंने आधा छोटे चाय का चम्मच डाला है यहाँ पर, आधा छोटे चाय का चम्मच काली मिर्चों का पाउडर, आधा कप पानी डाल दीजिए। चूल्हा फास्ट आंच पर चालू करके इसमें उबाल खिला लीजिए। तब तक पकाएं जब तक कलर चेंज नहीं हो जाता फास्ट आंच पर। जब कलर इस तरीके से चेंज हो जाए तो स्लो आंच करके इसे कुछ देर के लिए पकने दीजिए। तब तक पकाएं जब तक चिकन नहीं हो जाती। कुछ देर बाद मैंने ये खोल लिया, चिकन पक चुकी है। चूल्हा फास्ट आंच करके इसका जो बचा हुआ पानी है ये सुखा दीजिए। यूजुअली हमेशा मैं दो दो तीन टेबल स्पून जितना रहने देती हूँ। तो यहाँ मैं चूल्हा कर देती हूँ बंद और इसे ठंडा होने साइड पर रख दीजिए। जब तक चिकन ठंडी हो रही है हम यहाँ पर एक वाइट सॉस थिक वाला बना लेते हैं। एक फ्राई पैन के अंदर चार टेबलस्पून भरकर मक्खन डाल दीजिए और यहाँ पर मैंने जब पिघल जाता है तो दो मीडियम साइज़ की प्याज डाल देती हूँ इसके अंदर और इसे बार बार चलाते हुए फास्ट आंच पर प्याज को फ्राई कर लें। आपने तब तक फ्राई करना है जब तक सॉफ्ट नहीं हो जाती। जब प्याज सॉफ्ट हो जाए तो यहाँ पर डाल दीजिए मैदा। यहाँ पर मैंने तीन टेबलस्पून मैदे को लिया है और इसमें डालकर इसे भून लीजिए। आप चाहें तो स्लो से मीडियम आंच पर रख सकते हैं, मैंने मीडियम कर दी है आंच। और इसे फ्राई करें, तब तक फ्राई करना है जब तक इसके कच्चेपन की खुशबू नहीं चले जाती। तकरीबन दो से तीन मिनट लगेगी मैदे को भूनने के लिए। मैंने बीच में अभी स्लो आंच कर दिया है और अच्छा खासा इसमें आप देख सकते हैं कलर चेंज हो गया और उबाल आ गया है। तो यहाँ पर एक कप जितना दूध डाल दीजिए। मैंने स्लो आंच इसके लिए किया है क्योंकि मेरी स्टील की पतीली जल्दी गर्म हो जाती है, आपकी स्टील की ना हो तो आप मीडियम ही रख सकते हैं। वन फोर्थ कप जितनी मैंने मलाई डाल दी, इसका चूल्हा मैंने मीडियम कर दिया। उसे कंटिन्यूस मिक्स कर दीजिए। इसमें डाल दीजिए आधा छोटे चाय का चम्मच चिली फ्लेक्स, वन फोर्थ छोटे चाय का चम्मच नमक या स्वाद अनुसार डाल सकते हैं और वन फोर्थ छोटे चाय का चम्मच काली मिर्चों का पाउडर। बहुत अच्छे से मिक्स कर लीजिए और इसे हमें यहाँ पर चीज़ डाल देती हूँ मैं। तकरीबन समझिए मैंने वन फोर्थ कप से ज़्यादा ही लिया, आप चाहें तो वन फोर्थ कप जितनी चीज़ ले सकते हैं या उससे भी ज़्यादा ले सकते हैं। चूल्हा मैंने अभी स्लो किया है और वो जो चीज़ के मोटे मोटे पीस थे ना, आप चाहें तो खुरच कर डाल सकते हैं। अब ये मेल्ट हो जाएगी। ये देखिए इस तरीके से अच्छा गाढ़ा गाढ़ा सॉस बन गया। हमें गाढ़ा ही सॉस चाहिए और मैंने यहाँ चूल्हा कर दिया बंद और इसे हल्का ठंडा होने साइड पर रहने देती हूँ। तब तक यहाँ पर मैं चिकन के पास आ जाती हूँ। चिकन अच्छी खासी ठंडी हो गई और इसे बहुत अच्छे से आप चाहे तो हाथों की मदद से बहुत ही अच्छे से श्रेड कर लीजिए या फिर आप वो जो Chopper आता है ना उसमें डालकर अच्छे से श्रेड कर सकते हैं, बट यूजुअली मैं हाथों से ही श्रेड करती हूँ।
तो ये मैंने श्रेड कर लिया, आप देख सकते हैं। ये है ना दो ब्रेड को मैं मिक्सर जार के अंदर डालकर इस तरीके से पीस कर साइड पर रखती हूँ। अब इसमें कुछ चीज़ें डाल देते हैं। मैं आधा टेबलस्पून हरी मिर्चियाँ डाल देती हूँ पीसी हुई, और आप आपके स्वाद अनुसार डाल सकते हैं। खूब सारी बारीक कटी हुई कोथमीर यानी कि हरा धनिया डाल दीजिए। ये जो भुक्का हमने बनाकर रखा है मिक्सर जार के अंदर पीस कर रखा है वो डाल दीजिए ब्रेड का। और ये जो मिक्सचर ठंडा हो चुका है वाइट सॉस, ये डाल दीजिए सारा। अब ये सारी चीज़ों को बहुत अच्छे से मिक्स कर लीजिए और मिक्स करने के बाद आपको लगे नमक और स्पाइस कम तो आप नमक एडजस्ट कर लीजिए और हरी मिर्चों का पेस्ट भी एडजस्ट कर लीजिए। अच्छा, अब मिक्स हो गया है तो मैं इसे फ्रिज में आधे घंटे के लिए रख देती हूँ, लेकिन अगर आप अभी मैनेज कर पाते हैं तो अभी शुरू कर दीजिए। हाथों को तेल से ग्रीस कर लीजिए, एक छोटा पोर्शन लीजिए और पहले बॉल बना लीजिए और इस तरीके से फ्लैट करके इन्हें साइड पर रखते जाएं। इसी तरीके से सारे बना लीजिए। मैं एक, एकदम छोटे भी नहीं है, लेकिन मैं मीडियम साइज़ के बना रही हूँ। अब आप चाहें तो जो साइज़ आपको कंफर्टेबल लगती है उतने बनाएं। तो ये वाले पोर्शन के अंदर जो मैंने ये लिए थे इसमें तकरीबन समझिए ना अठारह उन्नीस पीसेस बने हैं कटलेट के। मेरे अठारह पीसेस बने हैं, बट अगर आप बड़े-बड़े बनाएंगे तो कम बनेंगे। चलिए अब एक प्याली के अंदर एक अंडे को फोड़कर डाल दीजिए, दो तीन टेबलस्पून दूध डाल दीजिए, थोड़ा सा नमक, काली मिर्च डालकर इसे बहुत अच्छे से फेंट लीजिए और इसे साइड पर रख दीजिए। अब एक कटलेट का पीस लीजिए, अंडे में उलट-पलट कीजिए, अच्छे से लोटिए और वो जो बराबर में रखा है वो ब्रेड क्रम्स है। आप कोई भी ब्रेड क्रम्स ले सकते हैं, बारीक ब्रेड क्रम्स, बटर क्रम्स, उसमें उलट-पलट करते हुए अच्छे से वेल कोट कर दीजिए और ये बन गया हमारा एक अ, मलाई चिकन कटलेट चीज़ी वाला। ये आप देख सकते हैं। अभी मैं इसे साइड पर रख देती हूँ। इसी तरीके से सारे बना लीजिए। आप इन्हें फ्रीज और स्टोर करके दो हफ्ते तक खा सकते हैं। अब उसके लिए आपने क्या करना है, इतने नज़दीक नज़दीक मत रखिएगा हमारे कटलेट्स को। एक प्लेट के अंदर थोड़ा खुला खुला रखिए कि एक दूसरे से चिपके ना, और इसे फ्रीज़र के अंदर डालकर दो घंटे के लिए, एक दो घंटे के लिए रहने दीजिए। जब एक दो घंटे हो जाएं तो वो आप निकालेंगे तो कड़क हो जाएंगे। अब उसे फिर आप जिपलॉक बैग के अंदर या फिर एयर टाइट कंटेनर के अंदर डाल दें और फिर से फ्रीज़र के अंदर रख दें। जब भी मन करें निकालें, थॉ करें और फिर फ्राई कर लीजिए। अब तब ऐसा आप करके दो हफ्ते तक खा सकते हैं। मैं अभी सर्व कर रही हूँ तो एक फ्राई पैन के अंदर तेल डाल दीजिए ज़्यादा, आप देख सकते हैं फास्ट आंच पर चूल्हा रखिए, अच्छा खासा गर्म हो जाए तेल तो मीडियम आंच करके बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बोलकर जितने समा पाएँ उतने डाल दीजिए आपके ये कटलेट्स। एक दूसरे में चिटके ना, बस आधे एक मिनट तक फ्राई होने दें। जब आधा एक मिनट हो जाए तो सारों को पलट दें और उलट पलट करते हुए लाइट गोल्डन ब्राउन और क्रिस्पी हो जाए, बस लाइट गोल्डन ब्राउन ही करना है क्योंकि सारी चीज़ें तो पकी हुई है, बस लाइट गोल्डन ब्राउन हो जाए तो इन्हें निकाल कर नितार कर छन्नी के ऊपर डाल दीजिएगा, टिश्यू पेपर के ऊपर मत डालिएगा, नहीं तो वो थोड़े सॉगी हो जाते हैं, नरम नरम हो जाते हैं। और चलिए मैं निकाल लेती हूँ, इसी तरीके से बैचेस के अंदर फ्राई कर लीजिए।
इस रेसिपी में स्पाइस अपने स्वाद अनुसार डालिएगा, वैसे ज़्यादा स्पाइस ना डालें तो भी बहुत ही अच्छा लगता है। मैंने है ना इसे चटनी, हरी चटनी के साथ सर्व की है। वैसे हरी चटनी का लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन के अंदर दे देती हूँ, आप वहाँ चेक कर लीजिएगा। इसी तरीके से मैंने बहुत सारी रमज़ान स्पेशल और ग्रेवी स्पेशल सारी इफ्तार के लिए, डिनर्स के लिए रेसिपीज़ मेरे चैनल पर अपलोड की है। उसका सारों का मैं प्लेलिस्ट ही इनफैक्ट आपके लिए डिस्क्रिप्शन के अंदर डाल देती हूँ, आप वहाँ चेक कर लीजिएगा। तो ये बन गए हमारे बढ़िया से मज़ेदार से मलाई चिकन चीज़ी कटलेट्स। बहुत ही डिलीशियस है, मज़ेदार, एकदम मुंह में घुल जाएंगे। मैं आपको एक खोल कर दिखा देती हूँ, तोड़कर। ये देखिए, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। माशाल्लाह क्या चीज़ी है और क्या क्या मलाई है, एकदम ऐसा लग रहा है एकदम मलाई है। <laughs> तो ज़रूर बनाइएगा।
तो है ना मज़ेदार रेसिपी आज की। अगर आप ये वाली रेसिपी बनाएं तो मेरे साथ इस वीडियो के कमेंट सेक्शन में ज़रूर शेयर कीजिएगा अपने कमेंट्स। मुझे आपके कमेंट्स पढ़ने बहुत अच्छे लगते हैं। रेसिपी अच्छी लगे तो लाइक ज़रूर कीजिए और उससे ज़्यादा अच्छी लगे तो अपने फैमिली और फ्रेंड्स में इस वाले वीडियो के लिंक ज़रूर फॉरवर्ड कीजिएगा। फिर से हाजिर होंगी नई शानदार दमदार रेसिपी के साथ। अंटिल then take care, अल्लाह हाफिज़, बाय बाय।